नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vikram V Singh और हमारे इस YouTube चैनल पर फिर से एक बार आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारा जो cpplus का dvr होता है उसके अंदर से कोई भी recording अगर आपको pendrive के अंदर कॉपी करने का है तो आप किस तरह से pendrive के अंदर recording है उसको आप कॉपी कर सकते हो। तो ये देखिए, मेरे पास यहाँ पे एक pendrive है। मैंने जो pendrive है वो मेरा सोलह जीबी का pendrive है और यह जो pendrive है आपको आपका जो dvr है उसके पीछे लगाने का है, जहां पे USB पोर्ट होगा, चाहे वो आगे हो या पीछे हो, आप दोनों जगह इसको लगा सकते हो जहां पे भी जगह खाली हो। तो मेरा जो dvr है उसके पीछे देखिए यहाँ पे जो है वो जगह खाली है, तो मैं यहाँ पे इसको लगा देता हूँ pendrive को। pendrive को लगाने के बाद में वो मेरा जो dvr है उसको ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्री स्पेस जो है वो चौदह जीबी जो है उसके अंदर फ्री स्पेस दिखा रहा है। उसके बाद में आप यहाँ पे फाइल है backup, यहाँ पे जाओगे तो ऑटोमेटिक आप जो है backup के वाला जो ऑप्शन है उधर पहुंच जाओगे। अगर यह ऑप्शन नहीं आता है तो आपको राइट क्लिक करके मेन मेनू में जाने का है। उसके बाद में यहाँ पे वीडियो में, और वीडियो में आप यहाँ पे देखिए backup, backup के अंदर जाओगे, यहाँ पे आपको क्या है आपका जो pendrive है वो आपको यहाँ पे दिखा रहा है। उसके बाद में नीचे जो है आपका यहाँ पे टाइप, टाइप पे आपको क्लिक, रिकॉर्ड पे क्लिक करने का है और नंबर ऑफ कैमरा, आपको यहाँ से कैमरे जो है वो सिलेक्ट करने का है। भाई एक नंबर कैमरे का recording चाहिए या दो नंबर कैमरे का recording चाहिए, वो सिलेक्ट कर लेने का है। उसके बाद में आपको यहाँ से क्या है स्टार्ट टाइम और एंड टाइम, वो दोनों आपको यहाँ से सिलेक्ट करने का है। तो यहाँ पे मैंने चार तारीख सिलेक्ट की हुई है जनवरी की दो हज़ार चौबीस और उसका जो स्टार्टिंग टाइम है वो मैंने दस बजे यहाँ से सिलेक्ट, दस बजे का टाइमिंग रखा हुआ है। और यहाँ पे एंड टाइमिंग में देखिए वो भी मैंने चार तारीख एक दो हज़ार चौबीस और मैंने ओनली पाँच मिनट जो है वो ही सिलेक्ट किया है कि भाई मेरे को दस बजे से लेके दस पाँच का ही recording मेरे को चाहिए। उसके बाद में नीचे देखिए यहाँ पे सर्च का जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे ही आप सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपका जो recording की जो फाइल है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगी और यहाँ पे नीचे अपने को कितने एमबी की जरूरत है वो आपको यहाँ पे बता देगा। उसके बाद में नीचे देखिए backup, backup पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप backup पे क्लिक करोगे तो आपकी जो pendrive है उसके अंदर ये जो फाइल है वो कॉपी होनी स्टार्ट हो जाएंगी। ये देखिए मेरी जो फाइल है वो यहाँ पे कॉपी हो गई है। दूसरी एक चीज और मैं आपको और बता देता हूँ यहाँ पे कि जो फाइल फॉर्मेट है ये डीएवी फॉर्मेट है। डीएवी फॉर्मेट के अंदर वह जो है कॉपी यहाँ पे होगा। अगर आपका जो dvr है उसके अंदर यहाँ पे एम पी जी फोर का ऑप्शन आता है तो आप वो एम पी जी फोर का ऑप्शन जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेने का, नहीं तो डी ए वी फाइल जो है वो फॉर्मेट आप यहाँ से सिलेक्ट करने का। उसके बाद में यहाँ से बैक करके आप लाइव मेनू पे आ जाओगे। और हाँ दोस्तों, अभी तक भी आपने मेरे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को करें लाइक। और यह जो फाइल मैंने pendrive के अंदर कॉपी की है वो मैं अभी आपको अपने जो लैपटॉप है उसके अंदर आपको प्ले करके बताऊंगा कि आप इनको किस तरह से प्ले कर सकते हो।
तो दोस्तों अभी आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और जो फाइल मैंने pendrive के अंदर कॉपी किया था उसको मैं पहले आपको यहाँ से ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए USB drive, USB drive के ऊपर हम जब जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये वन और ये टू जो दोनों फाइल हैं वो यहाँ पे कॉपी हो चुकी हैं। उसको अभी हम अपने वीएलसी मीडिया प्लेयर जो है उसके अंदर ऊपर हम रन करते हैं। तो ये देखिए वीएलसी मीडिया प्लेयर के अंदर यह जो हमने footage लिया था अपने dvr के अंदर से वो यहाँ पे कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। इसी तरह से आप भी अपने dvr के अंदर से जो recording है उसको कॉपी कर सकते हो pendrive के अंदर और उसके बाद में आप अपने लैपटॉप में या अपने कंप्यूटर में चला के प्लेबैक जो है उसको आप आसानी से देख सकते हो। दोस्तों आशा करूंगा कि आज का जो वीडियो है आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।